तो जल्दी से जल्दी यार सब्सक्राइब कर दो यार चैनल को, और बगल में जो घंटी का आइकन है उसको भी दबा दो, और साथ ही साथ ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना ताकि मेरी वीडियोस आप सबसे पहले देख पाएं। सो हेलो गाइस, सो गाइस आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है और आज भी मैं करने वाला हूँ दो क्यूब्स का कंपैरिजन। तो एक होने वाला है 2020 का best cube जिसका नाम है best budget cube MOYU RS3M, and second cube होने वाला है अभी अभी लॉन्च हुआ MS3-V1 जिसको डिजाइन किया है गैन ने। तो आज इन दोनों क्यूब्स का होने वाला है कंपैरिजन, तो देखिएगा पूरा वीडियो एंड तक, बहुत नॉलेजेबल होने वाला है और सब क्राइटेरियाज पे मैं वर्क करूंगा और हर क्राइटेरिया के बारे में आपको प्रॉपरली बताऊंगा। ओके, सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोल देना चाहूंगा यार कि अब सिर्फ बचे हमारे चैनल पर डेढ़ हजार मेंबर्स और, और हमारा चैनल कर देगा फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स को हिट, और फिफ्टी के पे होने वाला है जैसे कि आपको पता है ग्रैंड गिव अवे। तो बस नेक्स्ट वीक जो वीडियो आएगा तब तक हो चुके होंगे फिफ्टी के सब्सक्राइबर्स और गिव अवे की भी अनाउंसमेंट कर दूंगा मैं। तो यार एक पहले मैं अनाउंसमेंट कर देता हूं कि मैं गिव अवे इंस्टाग्राम पे ऑर्गेनाइज करने वाला हूं, तो अगर आपने अब तक मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, क्योंकि इंस्टाग्राम के बिना यार आप गिव अवे में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। ओके, एंड सेकेंड बात मैं ये कहूँ कहना चाहूंगा कि अभी अभी मैंने एक पोस्ट डाली थी क्यू एंड ए की कि आपको कोई भी मेरे से क्वेश्चन पूछना हो तो आप पूछ लीजिए, तो उस पोस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, क्योंकि उस पोस्ट पर ही आपको कमेंट करना है। अगर आप वीडियो पे कमेंट करेंगे तो आपके कमेंट छुप जाएंगे और मैं उनके क्वेश्चंस नहीं ले पाऊंगा। तो अगर आपको मेरे चैनल से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना हो जो आप क्यू एंड ए में जानना चाहते हैं तो आप उस पोस्ट पर कमेंट कर सकते हैं। ओके, तो चलिए करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज बोलना चाहूंगा कि अगर आपको CubeLelo पे ऑर्डर करना नहीं आता है तो अभी मैं बताता हूं आपको कि कैसे CubeLelo पे ऑर्डर करते हैं, और अगर आपको आता है तो नीचे एक टाइम स्टैम्प आ रहा होगा, वहां पे जाकर स्किप कर सकते हैं वीडियो को और मेन मैटर जो वीडियो का है वो देख सकते हैं। अगर आपको नहीं आता है तो आप इसको देख लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले आपको CubeLelo पे अपना अकाउंट बनाना होगा, लॉग इन करना होगा, पहले साइन अप करना होगा। ओके, देन उसके बाद आपको अपने अकाउंट से ऊपर आपको यहाँ पर जैसे कि स्क्रीनशॉट में दिख रहा होगा, आपको एक मैन जैसा आइकन दिख रहा होगा, वहां पे जाके आपको अपने अकाउंट से लॉगिन करना है। उसके बाद आपको जो भी Cube पसंद है उसको सिलेक्ट करके आपको अपने कार्ट में ऐड कर लेना है। ओके, जैसे कि आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। जैसे ही आप कार्ट में ऐड करेंगे और उस कार्ट में ऐड करने के बाद कार्ट पे क्लिक करेंगे, आपको नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा चेकआउट का। ओके, वहां पे जाके आप क्लिक करके चेकआउट पे क्लिक करेंगे जब आप, तो आपको ऊपर ऑर्डर समरी करके एक ऑप्शन आएगा ऊपर, जैसा कि आप स्क्रीनशॉट पे देख सकते हैं। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप मेरा कोड INDIA उस पर डाल सकते हैं और आपको फिफ्टी रुपीज का ऑफ मिल जाएगा अगर आपका ऑर्डर 500 से कम का है तो, ज्यादा का है तो। ओके, एंड उसके बाद आपको नीचे आ जाना है और फाइनली आपको कर लेना है एड्रेस पे शिपिंग पे क्लिक। ओके, उसके बाद आपको ये देखना है कि कैश ऑन डिलीवरी अगर आपको करनी है तो उसका एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। अगर आपका ऑर्डर प्रीपेड है, पहले से अगर आप कार्ड से पेमेंट करते हैं तो आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा। और फाइनली पेमेंट करके आप चेकआउट पे जब ऑर्डर कंप्लीट ऑर्डर पे क्लिक करेंगे, फाइनली आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। ओके, तो चलिए अब मैं करता हूं इस Cube का कंपैरिजन। बहुत टाइम वेस्ट हो चुका है आज, तो वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है, बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। तो लाइक एम रख देता हूँ, लाइक एम है सिर्फ 500 लाइक्स का, तो आई होप आप लोग पूरा कर देंगे। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो और बस चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले कंपैरिजन करते हैं हम इनके कलर स्कीम का। तो देखिए MOYU RS3M के और अगर इसके कलर की बात करूं तो कलर अप्रोक्सीमेटली बिल्कुल थोड़े ज्यादा वेरिएशन नहीं है, बट हाँ जो MOYU RS3M के कलर्स है वो थोड़े से ज्यादा डार्क हैं इसके कलर के मुताबिक, थोड़े से ज्यादा डार्क है। ऑरेंज कलर इसका ज्यादा डार्क है एंड अगर मैं ग्रीन कलर की बात करूं तो वो दोनों थोड़े थोड़े सेम है। येलो कलर भी इसका MS3-V1 का थोड़ा डार्क है एंड व्हाइट कलर तो एकदम अप्रोक्सीमेटली सेम ही होता है व्हाइट कलर। ओके, नेक्स्ट मैं बात करता हूं अगर इंटरनल स्ट्रक्चर की, तो देख सकते हैं जैसा कि आपकी अगर मैं इसका एक कॉर्नर पीस बाहर निकाल के दिखाऊं आपको, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो इसका इंटरनल स्ट्रक्चर नॉर्मल जैसे थ्री बाय थ्री होते हैं वैसा ही होता है। बट इसमें एक कमी ये है कि इसमें अगर आपको देखिए लूप करना है तो आपको एक्स्ट्रा कोई स्पेस नहीं दिखता है। लाइक देखिए यहाँ पर अगर मैं बताऊं तो देखिए यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा स्पेस आपको नहीं दिखता है, बिल्कुल प्लेन ही जैसा नॉर्मल क्यूब्स होते हैं वैसा दिखता है। बट अगर मैं बात करूं MS3-V1 की तो उसमें आपको एक एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर देखने को मिल जाता है, जैसा कि मैं अगर आपको निकाल के दिखाऊं, अगर सॉरी अब ये निकल नहीं पा रहा है क्योंकि मैंने अभी इसे लूज नहीं किया है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर अगर आपको दिख रहा होगा तो देखिए यहाँ पे अब एक्चुअली ट्रांसपेरेंट है इस वजह से नहीं दिख पा रहा है। यहाँ पर आपको एक वेब लाइक स्ट्रक्चर दिखता है जिससे अच्छे से आपका Cube लुब्रिकेंट हो जाता है। ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं जो कि मेन लोग सबसे ज्यादा फोकस करते हैं वो होती है कॉर्नर कटिंग की। तो कॉर्नर कटिंग दोनों की ही एकदम जबरदस्त है, बट अगर दोनों के कंपैरिजन में देखूं तो कॉर्नर कटिंग MOYU RS3M की इससे ज्यादा खतरनाक है। क्यों? क्योंकि अगर मैं देखूं तो देखिए 30 डिग्री आराम से करता है, 45 डिग्री आराम से करता है, मोर देन 45 भी ये कर लेता है। तो इसलिए मेरे को ये ज्यादा पसंद है। बैक कॉर्नर कटिंग भी इसकी एवरेज से ठीक है, बट अगर मैं बात करूं MS3-V1 की, इसकी एवरेज कॉर्नर कटिंग है, मतलब 30 डिग्री आराम से करता है, 45 डिग्री भी आराम से करता है, बट मोर देन 45 डिग्री में नेक्स्ट कॉर्नर कट कर जाता है। तो वैसे कॉर्नर कटिंग के मामले में दोनों ही अच्छे हैं, बट ज्यादा कॉर्नर कट हमारा ये वाला Cube करता है। ओके, अब मैं बात करता हूं इसकी टर्निंग की। तो देखिए टर्निंग दोनों की ही बहुत ज्यादा स्मूथ है, जैसा कि आप देख सकते हैं टर्निंग एकदम स्मूथ है दोनों की ही।
और अगर मैं इसकी बात करूं, इसकी भी टर्निंग बहुत ज़्यादा स्मूथ है, ठीक है। टर्निंग दोनों की स्मूथ है, तो टर्निंग में तो ये दोनों में मैच ड्रॉ होने वाला है क्योंकि टर्निंग में दोनों ही बराबर हैं। बट अगर मैं बात कर सकता हूं मैग्नेटिक स्ट्रेंथ की, तो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ में MS3-V1 की जो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, बट MOYU RS3M की मैग्नेटिक स्ट्रेंथ बहुत ही वीक है। और इसमें एक बात और है, इसकी मैग्नेटिक स्ट्रेंथ स्टार्टिंग में तो और भी ज़्यादा वीक थी, मैंने इसके एजेस पर एक्स्ट्रा मैग्नेट जो है वो लगा रखे हैं, फिर भी इसकी मैग्नेटिक स्ट्रेंथ इसके कंपैरिजन में बहुत वीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी मैग्नेटिक स्ट्रेंथ ज़्यादा स्ट्रांग है, बट इसकी मैग्नेटिक स्ट्रेंथ बहुत कम स्ट्रांग है। सो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ में तो हमारा MS3-V1 है जो जीतेगा। बट अगर मैं बात करूं इसके टेंशनिंग की सिस्टम की, तो एक बार मैं आपको टेंशनिंग का दिखा देता हूं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसके जो टेंशनिंग के जो यहाँ पे कोर पे आपको लगा हुआ मतलब यहाँ पर दिख रहा होगा सेंटर पे, तो इसकी अच्छी बात ये है कि इसके टेंशनिंग के लिए आपको कोई टूल की जरूरत नहीं आती और आप सीधे अपने हैंड से ही इसके व्हील को घुमाकर अपनी टेंशनिंग सेट कर सकते हैं। बट इसके लिए एक स्पेशल टूल होता है जो मैं अभी नहीं लेके बैठा हूँ, तो इस वजह से आपको नहीं दिखा सकता। बट इसके लिए आपको एक स्पेशल टूल की जरूरत है, आप फिंगर से भी कर सकते हैं बट बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ये हो जाता है। सेकेंड बात अगर मैं बात करूँ तो इसके लिए अगर मेरे को स्क्रू की टाइटनिंग करनी है तो मुझे पूरा ये जो स्प्रिंग का टेंशनिंग सिस्टम है वो बाहर निकाल के स्क्रू टाइट करना होगा। बट अगर मैं इसकी बात करूं तो इसकी स्प्रिंग टेंशनिंग और स्क्रू दोनों एक साथ जगह पे टाइट हो जाते हैं। ओके, तो मैं इनको एक बार लगा देता हूं और फिर आपको और चीजें दिखाता हूं इसकी और क्या हम कर सकते हैं इन क्यूब्स में। वैसे तो इसमें ज्यादा कुछ ऐसा नहीं है, बस इतनी ही कंपैरिजन वीडियो थी। बट एक बात अगर मैं प्राइस की बात करूं तो प्राइस के मामले में जो जीतेगा वो ये है, क्योंकि इसका प्राइस अप्रॉक्सीमेटली सेवन सेवन हंड्रेड था बट अब सेवन फिफ्टी हो चुका है। बट इसका जो प्राइस है वो थोड़ा सा ज्यादा पड़ जाता है क्योंकि इसका प्राइस टू टू फोर नाइन है और ये स्टैंडर्ड वर्जन है MS3-V1 का। एनहेंस्ड वर्जन अगर आप खरीदेंगे तो आई थिंक ये twenty four hundred, twenty five hundred में पड़ेगा। बट हाँ, फ्लैगशिप के लिए ये बहुत अच्छा Cube है, बहुत स्टेबल Cube है और स्टेबिलिटी के मामले में ये थोड़ा कम स्टेबल है इस वजह से, लेकिन पॉपिंग के मामले में भी ये थोड़ा सा ठीक है क्योंकि पॉप ये थोड़ा ज़्यादा पॉप हो जाता है, क्योंकि अगर मैंने इसकी अगर आपने इसको प्रॉपर सेटअप नहीं किया तो ये पॉप बहुत होगा। तो बस यही दिक्कत इन इसमें Cube में है, वरना Cube बहुत ज़बरदस्त है। और एक सरप्राइज भी आपके लिए, तो बस वो बताऊंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में जब मैं बताऊंगा गिव अवे। सो बस ऐसे चैनल को सपोर्ट करते रहें, वीडियो को अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियोस तक आप सबसे पहले पहुंच जाएं। Okay friends, thank you for watching.